I am an ambitious guy, मुझे लाइफ में आगे बढ़ना है, बट लाइफ में आगे बढ़ने के लिए मैं पागल नहीं हो सकता, मैं कुछ भी गलत नहीं कर सकता। मुझे मालूम है कि मुझे अंदर से साफ रहना है कि मैं अपना चेहरा शीशे में देख सकूँ, सुबह उठूँ तो कहूँगा नहीं यार दस लोगों को पैसे नहीं देने हैं, दस लोग फ़ोन नहीं कर रहे, चार लोग गाली नहीं निकाल रहे, ये गलत कर गया वो कर रहे, मेरे को वो ज़िंदगी वैसा सक्सेस नहीं चाहिए। इतना आए मगर ईमानदारी वाला आए और अच्छे वाला आए। बुरे दिन अच्छे दिन आते रहेंगे। मैं जितना भी ज्ञान की बातें भी कर लूँ मगर ऐसा एक दिन ऐसा भी आएगा जब मुझे भी हिट करेगा तो यार ये होना था, ये क्यों नहीं हुआ।
Uh, yes,
बट फिर मैं निकल भी जाता।
that is very important that everybody is going there, but you should not stay there. You should be able to come out of it. Hello दोस्तों, मैं Dr. Yogendra Singh Rathore और आप लोगों के लाया हूँ इनर वेलनेस ट्राइब का अगला एपिसोड। आज हमारे बीच में बेहद इंस्पिरेशनल और क्रिएटिव और काफ़ी फेमस, आप सभी लोग इन्हें जानते होंगे, actor, model, host, please welcome Gautam Rode ji on our show.
Thank you so much for calling me, it's a pleasure, thank you so much.
So Gautam ji, काफ़ी लोग आपकी जर्नी ऑलरेडी जानते हैं। अगर शॉर्ट में ये पैशन कब आपको आइडेंटिफाई हुआ that I have a passion for this?
कब हुआ? जब मुझे रेंट पे करना था। <laughs> सही, मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं एक्टर बनूँगा।
अच्छा।
मैं स्कूलिंग, ग्रेजुएशन सब दिल्ली से किया था मैंने। अ, हाँ, कॉलेज में मॉडलिंग शुरू हो गई थी सेकेंड ईयर में। वो भी एक्सीडेंटली हुआ था कि मैं एक दोस्त के साथ, अ, हम लोग छुट मतलब एक ग्रुप हमारा छुट्टी मनाने जा रहा था, एक आनंद सेठ करके एक फोटोग्राफर है दिल्ली में। तो हम उनके स्टूडियो गए, वहाँ पे हिंदुस्तान लीवर का एक ऑडिशन चल रहा था, क्लोजअप कैंपेन का, टूथपेस्ट कैंपेन का। अ, तो वहाँ पे ऑल ओवर इंडिया के से वो ऑडिशंस लेते हैं। तो हम लोग शिमला निकल रहे थे सारे दोस्त, और वहाँ पे बैग लेके पहुँचा हुआ था, बैकपैक में अपना। सडनली हिंदुस्तान लीवर की एक लेडी आई मेरे पास, कहती है do you want to audition? Audition what? और मैंने इससे पहले कभी नहीं सोचा कि मुझे एक्टर बनना है या मुझे कभी भी कुछ ऐसा कुछ करना है। अ, तो फिर कहती है do you want to audition for the ad? मैंने कहा कैमरा कौन फेस करेगा? <laughs> तो कहती नहीं नहीं कुछ नहीं करना, आपको तीन चार लाइनें बोलनी है इंग्लिश हिंदी तमिल में। मेरे को ये हर जगह बोलता हूँ मैं, मगर क्योंकि अभी तक याद है मुझे वो लाइनें। नी रचना दाने कॉफ़ी सापड़े पूरा मिल लिया, are you Rachna right, do you want to have coffee with me? So वो मैंने दिया और मैंने कहा ये तो ईजी है यार, ऐसे करके बोला। और लकीली वो कमर्शियल मुझे मिल गया और वो कैंपेन मिल गया। मेरी तीन साल तक क्लोज़अप की डिब्बे भी शक्ल थी, उसके काफ़ी कमर्शियल्स किए क्लोज़अप के। वहाँ से मेरी मॉडलिंग की जर्नी शुरू हो गई ऑटोमेटिकली।
वाह,
और कॉलेज में कॉलेज प्रेसिडेंट था एक, डी सी एस ई में मैंने सिटिंग्स ली थी, मैं हूँ भगत सिंह का। तो वहाँ पे डी सी एस ई का जो कॉलेज प्रेसिडेंट था उस टाइम आशू करके, सीनियर था, सेकंड, वो थर्ड ईयर में, मैं सेकंड ईयर में। तो सडनली मेरे पास आया कि, and I was into fitness always, मैंने टेंथ में शुरू कर दिया था वर्कआउट करना ये सब।
अच्छा,
तो एक मैं एक, एक दो लोग थे पूरे कैंपस में जिनकी फिजिक थी उनमें से एक मैं था। आ, वो मेरे पास आया, कहता है यार फैशन शो हो रहा है बिट्स पिलानी का, चल तू शो कर ले यार हमारे लिए। मैंने कहा यार मैं हाइट में पाँच आठ हूँ, वो फैशन शो रैम्प मॉडल मैं कैसे बनूंगा? कहता है यार तेरी फिजिक है, तेरे को सबसे आगे रखेंगे। किया और बिट्स पिलानी फेस्टिवल में मुझे बेस्ट मेल मॉडल मिल गया।
वाह
पहली बार लाइफ में मैं रैम्प चला, वो बेस्ट मेल मॉडल मिला। और डी भगत सिंह वाले नीचे बैठे हुए थे क्राउड में, उनको पता था मैं भगत सिंह को, मैंने सिटिंग ली थी डी सी ए सी में, नीचे से उठ कर आप झूठा है <laughs> ये भगत सिंह का है।
ओके। <laughs>
So I I still remember Luke Kenny gave me the award, the actor. तो that's how it all started. Then I came to Bombay. My father was a stockbroker. He retired. He was a member of Delhi Stock Exchange. So I was thinking कि मैं पढ़ाई ख़त्म करूँगा और मैं डैड का बिजनेस ज्वाइन करूँगा। डैड रिटायर हो गए, उन्होंने टिकट सेल कर दी। उसके बाद फिर मेरे दो मतलब मैंने सी एस और लॉ का फर्स्ट सेमेस्टर ज्वाइन किया, बट फिर मैंने कहा था मुझसे ना हो पाएगा। तो फिर मैंने कहा बॉम्बे आता हूँ, थोड़ी मॉडलिंग कर लूँगा छः महीने, अगर कोई जॉब मिल गया एड एजेंसी में या कहीं मैं न्यूज़ चैनल में तो काम कर लूँगा। तो मॉडलिंग तो शुरू हो गई, बट मॉडलिंग का ऐसा था कि एक महीने में तीन ऐड मिलते थे, अब तीन महीने में एक ऐड ना मिले। तो मैंने कहा भाई यार पैसे कैसे कमाएंगे, रेंट कैसे देंगे? तब किसी ने कहा यार तुम दिल्ली से हो, तुम्हारी हिंदी अच्छी है, कैमरा तुम फेस कर चुके हो, मॉडलिंग कर चुके हो, तो एक्टिंग क्यों नहीं करते? मैंने कहा यार डायलॉग वायलॉग कौन बोलेगा यार ये सब। Then there is a person called a director Abhiraj, he called me in his office. कहते हैं यार मैं एक शो बना रहा हूँ अपना अपना स्टाइल जी टी वी के लिए, कुणाल कोहली जो डायरेक्टर हैं वो प्रोड्यूसर थे उसके। तो कहते हैं यार you fit the character really well. उसमें रत्ना पाठक थी जो मौसी बनी थी, ललित दुबे मेरी माँ मिली थी, नवीन निश्चल जो पुराने एक्टर थे जो अभी तक आए, he is no more, वो he was playing my dad.
यस यस।
Dilip ji जो मराठी के बहुत बड़े एक्टर हैं, uh, वो मेरे मौसा जी बने थे। तो वो कास्ट थी, बहुत इंटरेस्टिंग था, कहते कॉमेडी कर लेगा कर लेगा। That's how I started my journey.
जब ये एक बार पता चल गया कि भाई ये कॉलिंग है, आप यहाँ पे भी आ गए, तो वो जो इनिशियल फेज़ रहती है, कई बार वो स्ट्रगल की फेज़ रहती है, तो उस टाइम पे how you kept yourself motivated?
देखिए uh, मेरा मानना है कि अगर आपको लाइफ में आगे बढ़ते रहना, स्ट्रगल तो हर फेज़ में, आज भी स्ट्रगल है क्योंकि मुझे इससे आगे बढ़ना है, कहीं और पहुंचना तो मुझे उससे आगे बढ़ना होगा।
राइट.
तो स्ट्रगल तो नहीं मुझे पता कि हाँ यू आर राइट कि मोटिवेटेड कैसे रखते थे। डेफिनेटली आप जब बहुत चीज़ें आपके लिए, मुझे मालूम है, मुझे एक मैंने फिल्म की थी अनर्थ करके, दो हज़ार तीन में रिलीज़ हुई थी वो। वो सुनील शेट्टी ने एक तरह से आ, मुझे वो फिल्म दिलाई थी। तो I was with Anna's company Popcorn, I was his first signed artist जब पॉपकॉर्न निकला था।
Okay.
तो वो भी एक कहानी है अलग की, बट इन शॉर्ट बताऊँ तो वो फिल्म को लग मतलब बनते हुए वो गए तीन साल, तीन साल के बाद रिलीज़ की, didn't do that well.
तो उसके बाद I signed up different films with different big one और टू बिग बैनर्स also, but कुछ आगे नहीं बढ़ रहा था। वो हो रहा था कि साइन हो गया, छः महीने घर पे बैठे। हाँ, that time was tough because a अब आपका एक एम होता है ना कि यार मुझे तो फिल्में ही करनी है। अब जब एक वो वाला दिमाग में घुस जाता है तो फिर कुछ भी और आ रहा हो आप देखते नहीं है, फिर आपको टीवी भी नहीं करना, आपको कुछ और नहीं करना, आपको वो एम दिखता है कि नहीं यार अब तो मुझे वो दिख गया, अब तो मुझे वो करना। बट कभी-कभी फिर आपको रियलिटी चेक भी लेना पड़ता है कि आपको you have to look in the mirror and ask yourself is the is this the right time. Then कभी-कभी जो फेजेस आते थे तब लगता था यार जैसे अनर्थ नहीं चली जब, तो मुझे मालूम है मैं एक डेढ़ महीना अपनी जोन में था कि यार नहीं चली, अब आगे क्या करना है, दोस्तों से इक्का दुक्का मिल लेते थे, वर्कआउट कर लेते थे, आगे का प्लान नहीं पता था। फिर अब see what I believe is you have to keep going. आप जिस टाइम बोले ना कि नहीं यार बहुत डिफिकल्ट हो गया, अब नहीं हो रहा, तो मतलब आपने हार मान ली। आपने हार मान ली तो फिर आपके साथ दस चीज़ें और जुड़ जाती हैं, जिसको आप डिप्रेशन भी बोल सकते हैं, जिसको आप लो फेज भी लाइफ का बोल सकते हैं। बट अगर आप दिमाग में एक चीज़ रख लें कि नहीं यार कुछ भी हो जाए मुझे आगे बढ़ते रहना है, मुझे बस एक जगह पे बैठ के अपना एक वर्ल्ड में नहीं रहना, एक बबल में नहीं रहना और मुझे आगे बढ़ते रहना, तो एटलीस्ट आप उस फेज़ के अंदर, उस टिपिकली लो फेस और डिप्रेशन के अंदर नहीं जाते लाइफ में।
आप निकल, बाहर निकल लेते हैं उसमें से।
आप सी बाहर निकलना बहुत ज़रूरी है। उसके लिए एक ही तरीका है कि आपको सिर्फ आगे की तरफ देखना, आपको आगे बढ़ते रहना। जो भी चीज़ आपको अच्छी लगे या खुशी दे, आपको थोड़ा अपना माइंड डाइवर्ट करते हुए उस तरफ सोचना। और अच्छा और बुरा टाइम एक चीज़ ऐसी है जो परमानेंट नहीं है।
राइट।
अच्छा टाइम भी परमानेंट नहीं है, बुरा टाइम भी परमानेंट नहीं है। अच्छा टाइम जब लगता है कि यार करियर तो माइंड ब्लोइंग है बॉस, अब तो लाइफ सेट है, अब तो मैं ये चार घर ले लूँगा, दस गाड़ियाँ ले लूँगा, ये प्रॉपर्टी ये कर लूँगा, इन्वेस्टमेंट्स कर दूँगा। सडनली पता लगता है अगले छः महीने के बाद आपके पास जितने भी प्लान्स थे जो शुरू हुए थे सब ठप। और ये लाइफ में एक बार नहीं होता, ये लाइफ में बार बार होता है। So what I have learned, that's a life lesson in a way that जो मुझे खुद को मिला, खुद से ही लिया कि भाई अगर मैं आज सोचूं ना यार मैं अगले दो साल का प्रेडिक्शन आज करके बैठ सकता हूँ, वो पॉसिबल नहीं है। अगर मैं सोचूं यार वो होता है ना, लोग कहते हैं यार दो साल में इधर, चार साल में इधर, छः साल, मैंने भी किया ये, एक दो बार वर्क किया है वो, बट मोस्टली वर्क नहीं करता, क्योंकि आप उसकी वजह से बहुत सोचते हैं, उसकी वजह से बहुत प्लानिंग करते हैं, बट जब वो प्लानिंग आप इतने पक्के हो जाते हैं ना उस प्लानिंग में कि आप बस ठीक है यार अब तो मैं वहीं जाऊंगा और यही सोचा और यही होगा, जब वो नहीं होता ना तब आपका हिलना शुरू होता है लाइफ में। और जब आप हिलते हैं तो वो जितने आपकी प्लानिंग है सारी की सारी ठप बैठ जाती है। So I think best thing is आज में जियो।
right.
बेस्ट थिंग है कि जो आपने सोचा डेफिनेटली एक प्लान बी होना चाहिए, वो सब सब रखते हैं, बट वो प्लान बी के सहारे ज़िंदगी नहीं जी जा सकती। आप प्लान ए और प्लान बी वर्क भी नहीं किया तो you have to search for that plan C. You can't say कि यार मैंने तो दो ही प्लान थे, अब लाइफ में ये दो नहीं चले तो अब मैं क्या करूँगा। अगर ये सोचते रह गए लाइफ में ना, तो कभी कभी आपकी किस्मत बहुत अच्छी होती है, या टाइम बहुत अच्छा होता है, या जैसे आप सब कहते हैं साढ़े सात ही आ गया जी आपको, अब साढ़े सात साल कुछ नहीं होना आपका।
<laughs>
कई कई बातें ये भी करते हैं लोग।
राइट।
अब फिर आप एस्ट्रोलॉजर्स के पास भी जाते हैं, आप पत्रियां भी दिखाते हैं, आप टैरो कार्ड भी करते हैं, आप फेस रीड भी कराते हैं, आप अपना नाम तक चेंज कर लेते हैं, आप अपना एक ऐड, इनिशियल ऐड करा लेते हैं, कोई नंबर ऐड करा देते हैं।
राइट।
हर को जिस चीज़ से खुशी मिलती है इंसान को वो वो करता है, करे, कोई इसमें दिक्कत नहीं है।
वो करता है, यस।
किसके लिए क्या वर्क करता है किसी को नहीं पता, क्या आज क्या पता कौन सी चीज़ आपके लिए वर्क कर जाए, बट इसके भरोसे, इसके सहारे अगर आपने सोचा कि यार इससे ये होगा और वो नहीं हुआ तो फिर क्या, वहाँ दिक्कत आएगी। सो फॉर मी ये गुड फेज़ और बैड फेज़ साथ साथ चलते हैं लाइफ के। गुड फेज़ भी आएंगे, बैड फेज़ भी आएंगे, बैड फेज़ आएंगे और चले भी जाएंगे, फिर वो गुड फेज़ भी आएगा। बट प्रॉब्लम क्या है, गुड फेज़ जब होता है ना, आपका मूड और आपकी वाइब इतनी अच्छी होती है, वो गुड फेज़ खींचता रहता है थोड़ा थोड़ा। जब बैड फेज़ आता है, बैड फेज़ आपको ऐसा नेगेटिव एनर्जी में खींचता है कि जब आपका टाइम भी होता है ना निकलने का बैड फेज़ का, आप अपने आप को इतना अंदर से बंद कर लेते हैं, वो बैड फेज़ कहता है चल यार चार कदम और बढ़ जाता हूँ इसके साथ।
राइट।
सी सबको सब नहीं मिलता।
सही बात है।
आ, किसी का काम बहुत अच्छा चलता है, किसी की फैमिली बहुत अच्छी चलती है, किसी की हेल्थ बहुत अच्छी चलती है, और ये चेंज होता रहता है, इंटरचेंज होता रहता है। अगर आप सोचो कि मेरी हेल्थ भी ग्रेट रहेगी, मेरी फैमिली भी ग्रेट रहेगी और मेरा काम भी ग्रेट रहेगा और अंदर से भी मैं खुश हूँ और अच्छा इंसान हूँ कि किसी का गलत नहीं कर रहा, तो आप भगवान के बंदे हो।
<laughs>
ऐसा नहीं होता। तो भगवान भी सबको मतलब बांटते हैं, सबको सब मिलता है, मगर भगवान ये नहीं कहता कि आपको सब एक ही टाइम पे दे दूंगा बॉस, ये लो और जी लो। अब जिसको मिला है ऐसा तो मुझे भी मिलवाओ, मैं भी मिलना चाहूँगा। तो मगर लोग बातें करने के लिए बड़ी बड़ी करते हैं, बट जब असलियत होती है तो आपको ये देखना होता है। कई बार आपका काम लो होता है तो आप देखते हो यार मेरी फैमिली लाइफ तो ग्रेट है यार, ऐसी की तैसी हो जाएगा, आपको वो सोचना होता है। कभी होता है यार कि काम और घर थोड़ा सा डामाडोल चल रहा है, हेल्थ तो ठीक है ना भाई, मेरे रिश्तेदार तो ठीक है, मेरे माँ बाप तो ठीक है, मेरी वाइफ तो ठीक है, मेरे बच्चे तो ठीक है, मेरे भाई बहन तो ठीक है, वो सब ठीक है, चल यार मैं खुश हूँ, ये हो जाएगा। So that is your motivation. So you can't stick at one thing, यार मेरा काम नहीं चला, मेरा काम नहीं चला। हाँ, सबके साथ होता है, मेरे साथ भी होता है, मैं भी सोचता हूँ। फिर जैसी मैं अपने बच्चे की चेहरा देखता हूँ या मैं वाइफ से बात करता हूँ, मॉम डैड से बात करता हूँ, अपनी बहन से बात करता हूँ, उन सबसे बात करता हूँ, तो लगता है नहीं यार इट्स फाइन, ठीक है, पास हो जाएगा और हो जा।
वो कहते भी है ना that wherever your focus goes energy flows. If you shift your focus to your blessings.
See, I am an ambitious guy, मुझे लाइफ में आगे बढ़ना है, बट लाइफ में आगे बढ़ने के लिए मैं पागल नहीं हो सकता, मैं कुछ भी गलत नहीं कर सकता। मुझे मालूम है कि मुझे अंदर से साफ रहना है कि मैं अपना चेहरा शीशे में देख सकूँ, सुबह उठूँ तो कहूँगा नहीं यार दस लोगों को पैसे नहीं देने, दस लोग फ़ोन नहीं कर रहे, चार लोग गाली नहीं निकाल रहे, ये गलत कर गया वो कर, मेरे को वो ज़िंदगी वैसा सक्सेस नहीं चाहिए। इतना आए मगर ईमानदारी वाला आए और अच्छे वाला आए, उसमें खुशी मिलेगी। डेफिनेटली मैं ट्राई करता रहूँगा उससे ज़्यादा और आ जाए, उससे ज़्यादा और आ जाए, मगर जब तक चीज़ें परमिट करती हैं, जब तक ऊपर वाला परमिट करता है, लाइफ परमिट करती है, तब तक आप लगे रहते हैं। आप अपने आप को मेंटेन करके रखते हैं, आप अपनी हेल्थ का ध्यान रखते हैं, आप अपने आप का ध्यान रखते हैं, आप अपनी फैमिली का ध्यान रखते हैं, और बुरे दिन अच्छे दिन आते रहेंगे। मैं जितना भी ज्ञान की बातें भी कर लूँ, मगर ऐसा एक दिन ऐसा भी आएगा जब मुझे भी हिट करेगा तो यार ये होना था, ये क्यों नहीं हुआ, बट फिर मैं निकल भी जाता।
Uh, yes,
कहने का मतलब ये है।
that is very important that everybody is going there, but you should not stay there, you should be able to come out of it. इसमें ओवरऑल आपके एनवायरनमेंट का कितना रोल रहा, जो कई बार काफ़ी सारे फ्रेंड्स मेरे इस इंडस्ट्री में हैं, तो कई बार ये सुनने मिलता है कि आ, जब आपके अच्छे वक्त में होते हैं तो काफ़ी सारे लोग आपको साथ चलते हुए मिलते हैं, लेकिन जब टफ टाइम होता है तो कई बार वो जो रियल फ्रेंडशिप है वो नहीं दिखने मिलती आ, आपकी इंडस्ट्री में। So have you also observed it?
सी चक्कर क्या है मैं बताता हूँ। देखो कई तरह से तो सच है, बट ऐसा नहीं होता। इट्स नॉट अबाउट अच्छा टाइम बुरा टाइम, इट्स अबाउट सक्सेस। अगर आप बहुत सक्सेसफुल हो तो सब आपके आगे पीछे होते हैं। अच्छा टाइम बुरा time, like I said subjective है। सबके लिए अच्छा टाइम बुरा टाइम अलग होता है। किसी के लिए काम चलना बहुत अच्छा टाइम होता है, किसी के लिए फैमिली चलना बहुत अच्छा टाइम होता है। मेरे लिए फैमिली चलना बहुत अच्छा टाइम है। अब सबकी वो सोच अलग है, but in terms of ratio, success ratio, अगर आप सक्सेसफुल हैं बहुत, आप छः फिल्में कर रहे हैं और उसमें से दो सुपर हिट चली गई, और आप बड़े बड़े एक्टर्स के साथ काम कर रहे हैं, बड़े प्रोड्यूसर्स, डायरेक्टर्स, स्टूडियोज़ के साथ काम कर रहे हैं, तो डेफिनेटली जो लोग आपको ढंग से जानते भी नहीं है वो भी आपको अपनी पार्टीज़ के लिए इन्वाइट करते हैं, वो भी आपको घर बुलाते हैं, चाय पिलाते हैं, बेस्ट फ्रेंड्स बनते हैं, भाई बनते हैं, बंधु बनते हैं। बट अगर आपका वो टाइम नहीं चल रहा, आप कम काम कर रहे हैं, आप थोड़ा सी, मैं तो वैसे भी इतना बाहर नहीं जाता, मैं पार्टी नहीं करता। मुझे कहीं आप कभी देखते होंगे कहीं जाते आते, या मैं एयरपोर्ट पे अपनी क्लिक नहीं कराता फ़ोटो, अभी तक तो नहीं कर पाए, जबकि वो पीआर वगैरह सब बोलते हैं आपको करानी चाहिए।
<laughs>
मैंने कहा यार पैसा दे के ही कराना है, तो क्या, मतलब सेंस किया मुझे समझ नहीं आता, मगर अब लोग करते हैं। अब मुझे आगे का पता नहीं, इसलिए मैं नेवर से नेवर भी बोलता हूँ, बट मुझे अभी तक ये चीज़ें समझ नहीं आती। It's become the new norm that you, if you have to stay relevant you have to be
That perception management is has become
see, जो एक तरह से गलत भी नहीं कहूँगा, क्योंकि आप अगर आप काम नहीं कर रहे हैं, जैसे अगर मैं किसी चीज़ में मसरूफ़ हूँ, जैसे मैं आजकल राइटिंग करता हूँ, तो अगर मैं राइटिंग में मसरूफ़ हूँ तो मैं कहीं बाहर नहीं जा रहा हूँ, मैं वैसी पार्टी वाला आदमी नहीं हूँ, तो लोग कहेंगे यार ये तो दिखता ही नहीं है। फिर अगर आप सोशल मीडिया के द्वारा फोटोग्राफर्स को बुला के, जैसे मैं यहाँ पे आया तो नीचे छः फोटोग्राफर को बुला सकता था, वहाँ पे अपनी छपवा सकता था, मगर मुझे वो चीज़ें नहीं समझ में आती। बट डेफिनेटली अगर आप किसी बहुत इंपॉर्टेंट वर्क के लिए जा रहे हैं देन इट मेक्स सेंस कि आप किसी फ़िल्म को साइन कर लिया है या आ रहे हैं या किसी प्रोड्यूसर से मिले हैं, वहाँ पे आप ये सब करते हैं तो वो मुझे लगता है ये जायज़ है। बट फिर रेलेवेंट रहने के लिए प्रॉब्लम ये हो जाती है कि बड़े से बड़ा और छोटे से छोटा वही सेम चीज़ खेल रहा है जो सब खेलता है। एक्चुअली ना मैं बोल तो रहा हूँ मगर इसमें सही और गलत क्या है मुझे आज तक मैं खुद भी जज नहीं कर पाया। मैं कभी कभी खुद भी कंफ्यूज हो जाता हूँ कभी कभी ऐसे दिन भी आते हैं यार ठीक है उसको दिखना है यार तो कर रहा है तो करने दो, या दिखना है उसको भी कर रहा है तो क्या गलत है। फिर कभी कभी आता है यार कितना अननेसेसरी है, मतलब कि ये क्यों करना है, मगर खुद ही के पैसे दे के खुद ही के लोगों को बुला के वहाँ पे खड़े होके, और उसमें आधा लोग नाटक भी करते हैं, no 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 picture, अबे यार तुमने तो बुलाया है, तुम क्या नो पिक्चर्स नो पिक्चर्स कर रहे हो, मुझे आधा टाइम समझ नहीं आता। यार बुला ही रहे हो तो इज्जत दे दो सामने वाले को, उनको मीडिया को इज्जत दे दो, तो कम से कम खुशी खुशी खिंचवा लो।
बट कहीं ना कहीं वो जो यस राइट
मतलब भागते क्यों उस चीज़ से? आप ही ने तो बोला, आपकी टीम ने, तो उनको कैसे पता चलेगा आप कौन से टाइम फ्लाइट पकड़ते हो, आप कौन से ऑफिस में जा रहे हो, कहाँ खाना खा रहे हो, उनको कैसे पता चलेगा? कोई मतलब बताया ना, आपके घर के बाहर कोई स्पाई कैमरा तो लगा नहीं हुआ। मैं भी कह रहा हूँ, मैंने इतनी बड़ी बातें कर रहा हूँ, आई जस्ट होप कि मैं भी इस रूट पे ना चलूँ जो मैं नहीं चलना चाहता, but let's see how it goes.
जैसे हम बात कर रहे थे कितना सपोर्ट आपने देखा कि अगर हम प्रोफेशनल कॉन्टेक्स्ट की बात करें तो प्रोफेशनल कॉन्टेक्स्ट में कई बार जैसे रिसेंटली बॉबी देओल भी बात कर रहे थे कि जब वो काफ़ी टफ फेज से गुजर रहे थे तो mostly people won't, but still there were some people who supported and then he came out of it. तो दोनों साइड्स रहती हैं या?
सी मैंने तो, मेरा तो कोई सपोर्ट सिस्टम था नहीं शुरू से, तो मुझे
हाँ, और बीइंग एन आउटसाइडर आपके लिए तो और ज़्यादा डिफिकल्ट रहा।
सी इनसाइडर आउटसाइडर की कहानी अलग है। डेफिनेटली मौके बहुत मिल जाते हैं आप इनसाइडर हो तो, बट प्रूफ तो आपको भी करना पड़ता है अपने आप को।
वो तो सब जगह है,
बट हाँ डेफिनेटली ये सच है कि आपको मौके बहुत मिलते हैं कि अगर हमारी एक चीज़ नहीं चली तो हमें वापस मौका मिलने में सालों लग जाते हैं। अब सामने वाली की चीज़ नहीं चलती, भले ही वो हमारे जितना ही टैलेंटेड हो या ना हो, या जैसे भी हो, या हमसे ज़्यादा हो कम हो, फिर उनको मौके दूसरे तीसरे चौथे मिल जाते हैं। इसलिए डेफिनेटली उनको भी चौथे मौके में प्रूव करना पड़ेगा, नहीं चौथे के बाद बंद हो जाएगी गाड़ी।
टैलेंट के बिना तो नहीं होगा।
नहीं, टैलेंट का भी खेल नहीं है वो एक, कितने लोग हैं जो जनता को प्यार आना चाहिए, वो आपको किस चीज़ से आए प्यार किसी को नहीं पता।
अच्छा, जनता को प्यार आना चाहिए, मतलब अल्टीमेटली। राइट।
आपके एटीट्यूड से आए, आपके एक्शन से आए, डांस से आए, लेफ्ट राइट सेंटर से आए, तो आपको किस चीज़ से आपको प्यार मिल रहा है जनता से आपको वो, मगर वो भी आप ही का है, तो वो भी सारा क्रेडिट आप ही को जाएगा क्योंकि वो भी आप ही की पर्सनैलिटी से प्यार कर रहे हैं।
<laughs>
तो उसमें कुछ सही और गलत का तो खेल ही नहीं है। But answering your question is कि डेफिनेटली अगर मौके हमें ही बहुत मिले हैं, बट मौक़ों के बीच का टाइम फ्रेम बढ़ जाता है अगर एक चीज़ नहीं चलती तो। अगर चल गई तो फिर आपको भी मौके मिलते रहेंगे, अगर वो नहीं चली तो वहाँ से ब्रेक इन करना, वापस मार्केट में आने में आपको सालों बीत जाते हैं। फिर आप एक जगह, like I said, a person like me, मैं क्यों अभी तक लगा पड़ा हूँ, क्योंकि मैं आगे सोचता हूँ कि मुझे आगे ही बढ़ना है, मेरे को पीछे नहीं रहना है। सो, इसलिए मैं कभी भी उस माइंड फ्रेम से चलता हूँ कि यार आज नहीं तो कल होगा, दरवाज़ा फिर खुलेगा। दरवाज़ा ऊपर वाला खोलता है एक बार तो ज़रूर, मगर अगर ऊपर वाला देखता है ना कि आप लगे रहते हो लगे रहते हो, कोई भी काम हो, एक्टिंग छोड़ो, एक्स वाई जी, आप किसी भी इंडस्ट्री में हो, ऊपर वाला कहता है यार शिद्दत आदमी है, शिद्दत है आदमी में, इस इंसान को दरवाज़ा खोल के दो फिर से, तो वो खुल जाता है। तो इसमें बट हाँ, आपको अपने आप से भी एक, आपके अंदर एक सच्चाई होनी चाहिए अपने आप को पहचानने में, whether you are worth it और नॉट, और whether you want to improve. कई बार ऐसा होता है ना कि मैं अंधे घोड़ी की तरह चल रहा हूँ कि यार मुझे पता है कि मैं, मैं अच्छा नहीं हूँ, अगर अपने दिमाग में मैंने बिठा लिया मैं तो बेस्ट हूँ जी, मैं बेस्ट हूँ, वो होता ना कि एक मैंने अपने आप को बोल दिया मैं बेस्ट हूँ, मैं बेस्ट हूँ, मैं बेस्ट हूँ, मैं बेस्ट हूँ। हाँ नहीं, ऐसा नहीं होता।
यस, वो एक फॉल्स सेंस खुद के बारे में नहीं डेवलप होना चाहिए।
आपको एक अगर हो गया, अब जैसे लोग मुझे कहते हैं यार तेरी फिजिक कमाल है, मुझे मालूम है मैं अभी बेस्ट शेप में नहीं हूँ, मैं सबको बोलता ना भाई नहीं है यार पहले अच्छा, अरे क्या बात कर रहा है एकदम तो फिट है यार ये, मैंने कहा ना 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 ना, मैं, मेरे लिए मैं खुद ही का कंपैरिजन हूँ, मुझे किसी से कंपेयर करने की ज़रूरत नहीं है। मुझे मालूम है मैं तब क्या था, मुझे वो मसल क्वालिटी चाहिए जो टाइम लगेगा, तो मैं किसी के बहकावे में नहीं आता और क्या सर क्या लग, ये क्या है, मेहनत करता हूँ भाई, अपने पे टाइम देता हूँ, अपने पे मेहनत करता हूँ, चीज़ें होती हैं, चीज़ें बढ़ती हैं। सो, यही वाली चीज़ें हैं।
समय के साथ जो गौतम नया नया जब इस इंडस्ट्री में आया और जो अब है, तो सक्सेस की डेफिनेशन क्या आपने समय के साथ चेंज होते हुए देखी है अपने अंदर?
मैंने सक्सेस के साथ फेलियर्स भी बहुत देखे हैं, तो उसने मुझे बहुत ग्राउंडेड रखा है। बट सक्सेस के साथ अगर आपके, आप जैसे ही आपको लगता है ना यार आपका बेस्ट फेज है लाइफ का, और सडनली लगता है कि कुछ साल में कुछ हो ही नहीं रहा, कोई एक्टिविटी नहीं है, अरे क्या हो गया यार, मैं तो सेम ही हूँ, मैं तो एक्टिंग भी सेम करता हूँ, दिखता भी सेम हूँ, प्रॉब्लम क्या हो गई, कहाँ नहीं गाड़ी चल रही, आपका टाइम आपके साथ नहीं है उस टाइम।
राइट।
तो बस आपको अपने टाइम की वेट करनी है और आपको लगे रहना और आगे बढ़ते रहना, वो टाइम वापस आ जाता है। तो सक्सेस और फेलियर के रेशियो की चीज़ें, मतलब ये बीच में ये चीज़ चलती है,
तो अब आपके लिए सफलता मतलब क्या है, उसका मीनिंग क्या है अभी आपके लिए?
काम करते रहना, मतलब सब सफलता मतलब कि आप देखिए चक्कर यही हो जाता है कि हर इंसान की डेफिनेशन अलग होती है।
लगातार।
लाइक आई सेड, सबको सब नहीं मिलता, बट डेफिनेटली जो एम्बिशियस इंसान होता है उसको चाह होती है और अच्छा काम करने की, और मेरी, मुझे सफलता का मतलब है कि और अच्छा काम करना है। अब मैं उसको सफलता की कितने पैसे कमा लिए, कितनी हिट फिल्में दे दी या कितने हिट प्रोजेक्ट्स कर लिए, कितने अच्छे टीवी शो कर लिए, वो नहीं है। अब ये है कि यार मुझे बिज़ी रहना है, मुझे खुश रहना है अंदर से, मुझे फैमिली का ध्यान रखना है, डेफिनेटली उनके लिए प्रोवाइड करना है, तो उसके लिए काम करना पड़ेगा ज़्यादा और ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, जिससे आप ज़्यादा कमाएं और उनको जितना प्रोवाइड कर सकते हैं उतना करें, उससे सबसे ज़्यादा खुशी मिलेगी।
राइट
तो मेरे लिए एक्चुअली वो कर पाया और अच्छी तरह, तो वो मेरे लिए सफलता होगी एक्चुअली। अपने घर वालों को और खुशी दे सका, उनको ज़्यादा प्रोवाइड कर सका, अपने बच्चों के लिए बहुत अच्छा कुछ कर सका, तो वो मेरे लिए सबसे बढ़िया चीज़ होगी लाइफ में।
बड़ी सफलता।
Yeah.
सो, कई बार एक कमर्शियल रोल और एक क्रिएटिव आर्टिस्टिक प्रेफरेंस इन दोनों में कैसे आप बैलेंस करते हो?
देखिए चक्कर यह होता है कि हमें उतने मौके नहीं मिलते जितने मिलने चाहिए इन अ वे। तो आपको जो मौके मिलते हैं ना उसमें से आप बेस्ट ढूंढते हैं। तो कई बार वो कमर्शियल हो सकता है, कई बार वो क्रिएटिव भी हो सकता है, मगर आप उसमें से जो आपके पास पांच चीज़ें आई हैं ना उसमें से आप ढूंढते हो कि यार ये एक चीज़ इस पांच में से अच्छी है, इसको उठा लो। और फिर आप गैम्बल खेलते हो कि यार तो इसके अंदर वो चॉइस नहीं है कि यार मेरे पास एक कमर्शियल रोल भी आ गया, मेरे पास एक क्रिएटिव रोल भी आ गया, मेरे पास ये बैनर भी है, मेरे पास वो बैनर। जब वो चॉइस पे आप पहुंचते हो तब आपके लिए ये क्वेश्चन रेलेवेंट होता है कि यार कौन सा रोल पिक करोगे। अभी तो आपके पास पांच रोल आ रहे हैं, उसमें से हल्का कमर्शियल होगा, हल्का थोड़ा क्रिएटिव साइड होगा और कोई एकदम ही बेकार होंगे, तो आप बेकार वालों को तो पहली बार फेंक देते हो। अब उसमें से आप चूज़ करते हो यार आपके हिसाब से जो आपने नहीं किया मैं वो उठाता हूँ इस बार पहली बार करने के लिए। जैसे मैंने बीच में एक नेगेटिव रोल उठाया था, मैंने कभी नहीं किया था, मैंने कहा चल उठाता हूँ ग्रे शेड का कैरेक्टर, ये उठा लिया, अब वो नहीं चला, अब, अब मगर वो आपकी चॉइस थी।
अच्छा।
सो अब it all depends in what phase of life you are. अगर आपको लगता है कि आप उस फेज़ में बैठे हो जहाँ पे आपके पास सारे लाइन लगा के बैठे हैं और ये सबके पास ये कमर्शियल दे रहा है, ये क्रिएटिव दे रहा है, तब आपके पास ये चॉइस होती है नहीं नहीं यार आज अब मुझे कमर्शियल करता है। बट डेफिनेटली एक चीज़ मैंने देखी है कि आपको अपने लिए तो करना ही है, बट जिसके लिए आप बना रहे हो ऑडियंस के लिए, उनको पसंद आना ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप अपने लिए बना के बैठ जाओगे कि नहीं यार सब बकवास बनाते हैं मैं ये बना दूँ, आप उस बकवास में एक अपना बकवास ढूंढो जिसमें आप कहो कि नहीं यार चल रही हैं ऐसी चीज़ें, मगर मुझे थोड़ी सेंसिबल कमर्शियल सिनेमा बनाना है जहाँ पे एकदम ही कुछ भी अतरंगा ना हो, मतलब कि एकदम ही कुछ भी हो रहा मगर वो फिर कई फिल्में ऐसी होती हैं जो अंदर बाहर उसका कुछ अता पता नहीं होता, मगर box office super duper hits होती हैं।
<laughs>
उसकी वो आप पब्लिसिटी गिमिक बोलें, एक्टर की फॉलोइंग बोलें, उसके अंदर मसाला भर भर के डालें, तो वो चीज़ें डिबेट पे आ जाती हैं। बट By the end of it वो चल रही है तो हम बोलने वाले कौन है?
तो ये ऑडियंस की जो पल्स पकड़नी होती है, आप अपनी ऑडियंस को कैसे समझते हैं? क्योंकि सपोज़ आपकी जो फॉलोइंग है उसको जितना गहरे से आप समझेंगे आपके रोल सिलेक्शन में आई थिंक वो एक इम्पोर्टेंट रोल।
तो ये चक्कर क्या है ना, हम एक्टर्स अपने लिए ही अपने ही दुश्मन होते हैं।
अच्छा।
मैं क्यों ऐसा बोल रहा हूँ? क्योंकि कई बार मुझे मालूम है सरस्वती चंद्र जो मैंने शो किया था सुपर डुपर हिट था।
दैट वाज वेरी हिट.
हाँ तो अब सब मुझे सरस के रूप में देखते हैं। मैंने तोड़ने के लिए इमेज महाकुंभ करा, महाकुंभ डिसेंट चला, उसके बाद मैंने किया सूर्यपुत्र कर्ण। अब लोगों ने कर्ण में एक्सेप्ट कर लिया सूर्यपुत्र कर्ण के रोल में। अब मैंने कहा कि यार जब वो एक्सेप्ट करने लग गए, अब मैंने कहा नहीं यार मुझे तो ये तो सेम कर करके कितना करूँगा, अब मुझे नेगेटिव करना। सो, आपकी जो मार्केट होती है आप उसको खुद ही तोड़ना चाहते हैं। अब कई बार आपकी किस्मत साथ दे देती है तो आप सक्सेसफुल हो जाते हैं। जब आपको मालूम है वो चीज़ें उस टाइम पे नहीं चल रही होती तो वो चीज़ें नहीं चलती। It all depends on that particular time कि आप, आप किस माइंड फ्रेम में। जैसे मुझे मालूम है कि मैं हमेशा से इस थॉट प्रोसेस कर रहा हूँ कि मुझे हमेशा अलग रोल करना है, क्योंकि मुझे सीखने के लिए कुछ चाहिए, क्योंकि मैं सीखूंगा तो अपने आप को अच्छा कर पाऊंगा ना। मैं ये तो नहीं कह सकता आई एम द बेस्ट कि मुझे सब आता है। किसी को ऐसा कोई एक्टर कहेगा कि मुझे सब आता है वो बेवकूफ़ है। ऐसा कुछ नहीं होता कि सब आना। आप जितना कैमरा फेस करते हैं आप उतने कॉन्फिडेंट होते रहते हैं। बट जब आप एक नया किरदार प्ले करते हैं और वो एकदम ही नया किरदार हो जो आपने पिछले वाले से किया हो, कैरेक्टर ही एकदम अलग हो, तो आप अपनी पर्सनैलिटी छोड़ के कुछ अलग कर रहे हैं। कई बार होता है जैसे सरस्वती चंद्र मैंने किया था उस टाइम के लिए, अब वो कई तरह से मुझसे मिलता जुलता इंसान था सरस्वती चंद्र। पेरेंट्स से बहुत प्यार करता था, रिलीजियस था, बड़ों की इज्जत करता था, तो मतलब वो कहीं ना कहीं वो ऑटोमेटिकली मेरे अंदर है चीज़ें सारी। मैं रिलीजियस इंसान हूँ, मैं माँ बाप से बहुत प्यार करता हूँ, मैं बड़ों की बहुत इज्जत करता हूँ, तो ऑटोमेटिकली वो सारे ट्रेट्स आपके अंदर थे उस टाइम।
तो बहुत बड़ा हिट रहा वो, दैट वाज।
सी अब मुझे अगला रोल करना था जो मैंने कहा कि नहीं यार मुझे एकदम ही 360 ऑपोजिट खेलना है, मेरे को अलग ही खेलना है कुछ। तो मैंने महाकुंभ उठा लिया जिसके अंदर वो हल्का चार शेड डार्कर है कैरेक्टर, गंजा हो रखा है, वो शमशान में आग देता है, जलाता है लोगों को।
तो ये जो इमेज ब्रेक करने का आपका पॉइंट है, राइट? डू यू थिंक कि कई बार जब आप सपोज जब आप सीरियल कर रहे हैं तो आप हर रोज़ लगातार जनता के सामने आ रहे हैं, तो वो परसेप्शन बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बन जाता है, इमेज बहुत स्ट्रॉन्ग होती है एज़ कंपेयर टू मूवी जो दो घंटे तीन घंटे की है।
होता है,
तो कई एक्टर्स आज इतने सारे वो करते हैं, उनके लिए इमेज ब्रेक करना कई बार ईजी हो जाता है, but once you are a TV actor तो वो जो इमेज ब्रेक करने का जो आपके अंदर इंस्टिंक्ट आया, because was it because you wanted to
करेक्ट। सी नहीं, मेरे को शुरू से था कि यार मुझे बेटर होना अपने क्राफ्ट में।
ओके
मैं जितना डिफरेंट कैरेक्टर्स प्ले करूँगा मैं उतना थोड़ा सीख पाऊँगा अपने बारे में, अपने क्राफ्ट के बारे में। मैं कोई ट्रेंड एक्टर नहीं हूँ कि मैं कहीं से मैंने थिएटर किया पहली बार लाइफ में 2019 में, पहली बार प्ले किया। रवि जांकल जी हैं, सीनियर एक्टर हैं, वो उन्होंने प्रोड्यूस किया था, वो एक्ट भी कर रहे थे। वो एक्सपीरियंस अलग था, मैंने पहली बार किया, उससे पहले मैंने कभी थिएटर नहीं किया। लोग थिएटर करके आते हैं, कोई एन एस डी जाता है, कोई एक्टिंग स्कूल जाता है, मैं इनमें से किसी का नहीं। मैंने आपको बताया, मैंने रेंट देने के लिए भैया एक्टिंग शुरू की थी।
यस.
मैं करते करते जॉब पे सीखता रहा, मैं काम पे ही काम सीखता रहा, बट उस काम पे भी काम सीखने के लिए मुझे डिफरेंट कैरेक्टर्स प्ले करने पड़ेंगे, डिफरेंट लोगों के साथ काम करना पड़ेगा।
Yes. Right, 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 right.
तो इसलिए मैं शुरू से उस दिमाग में रहता हूँ कि यार जितने कैरेक्टर्स अलग पकड़ने की कोशिश करूँ, जितना उस टाइम मेरे लिए अवेलेबल हो, अवेलेबिलिटी हो, उसमें से भी मैं जितना अलग ढूंढूँ, कई बार वो चॉइसेस मेरे लिए वर्क नहीं करती। अब कोई एक सेफ कैरेक्टर भी होता है जो सेफ खेल सकता हूँ, मुझे मालूम है यार डिसेंट चल जाएगा, मगर मैं कह रहा हूँ नहीं नहीं ये नहीं, मैं इसके बदले ये करूँगा। अब वो कई बार वर्क करता है, कई बार नहीं करता। वो गैम्बल आपको अपनी लाइफ में लेना पड़ेगा, बट वो कोई रिग्रेट नहीं होता क्योंकि वो चॉइस आपकी होती है, किसी ने आपको दिमाग में नहीं भरा होता।
Right.
तो मेरा दिमाग से क्या है, see all my projects, whether it worked, whether it didn't work, it's all my responsibility.
So you take the responsibility of that. That's why there is no regret.
I can't blame anyone else for that कि यार इसने उस टाइम मुझे बता दिया था, भड़का दिया था, या उसने कहा था बहुत अच्छा होगा, मैंने उसकी बात सुन ली, या मैंने घर वालों की बात सुन ली। नहीं, एंड में आप वही करते हैं जो आपको करना है। हाँ, इन्फ्लुएंस होते हैं आप, बट मैं पक्के दिमाग वाला इंसान हूँ, तो मैं अगर ठान लूँ कि मुझे ये करना है तो जितने भी लोग भी जो बोल रहे हैं, मैं कहेंगे ये करना है ये करना है, मैं नहीं करूँगा। अगर मुझे अंदर से आवाज़ नहीं आएगी नहीं यार मुझे कर लेना चाहिए, कुछ प्रैक्टिकल बात भी है इसमें, तो फिर भी मैं दो बार सोच के एक डिसीजन ले लूँगा। अगर अगर मैंने पहले से दिमाग में बिठा रखा है मुझे इस जगह जाना ही नहीं है, अब मुझे गुटखे के ऐड नहीं करने, मुझे शराब के ऐड नहीं करने, मुझे प्रमोट ही नहीं करना, मुझे ऐसा नहीं कि नहीं आए आए, ऐसा नहीं कि वो पैसे अच्छे नहीं देते, अच्छे पैसे देते हैं, बट मुझे नहीं करना। मैं बहुत क्लियर हूँ, अभी से नहीं, मैं बीस साल से क्लियर हूँ अपनी लाइफ में, मुझे इन जगह पे जाना ही नहीं। ना तो मैं खुद स्मोक ड्रिंक करता हूँ, ना मैं गुटखा या ये इन चीज़ों का कोई लेना देना मेरी ज़िंदगी में कभी रहा है। तो मैं क्यों ऐसी चीज़ को प्रमोट करूँ जो मैं कभी खुद किया नहीं, करता नहीं और ये चीज़ें होती नहीं। कैरेक्टर के लिए करना पड़े definitely, it's not that I haven't tried for a character, I tried कि मुझे पता तो चले होता क्या, कितनी एक्टिंग कर लूँगा मैं, कितना हैम कर लूँगा या कुछ कर।
Right. हाँ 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 हाँ। राइट.
तो ऐसा नहीं कि मैंने टच ही नहीं किया और मैंने सिप ही नहीं किया, ऐसा नहीं कह रहा हूँ।
जी जी।
बट आप वो जो ड्रिंकर या कोई ड्रिंक करने वाला कहते हैं वो नहीं है, कभी भी नहीं रहा। हमेशा हेल्थ की तरफ रहे, हमेशा अच्छी हैबिट्स की तरफ रहे। अच्छा क्या रहा, ये शुरू ही मेरी शुरुआत नींव अच्छी पड़ गई थी। अब वो कॉलेज में लोग डिस्को जाते थे, हम जिम जाते थे, तीन तीन घंटा रात को लोग डिस्को में बैठे होते थे, हम जिम में बैठे होते थे। तो वो जो एक नींव बन गई ना, वो इतनी अच्छी बन गई कि कभी, और first time I tasted alcohol in my life was when I was thirty seven.
ऑफ।
मैंने एक सिप भी नहीं पिया था उससे पहले।
<laughs>
तो अब वो भी अब एक कैरेक्टर के लिए करते हैं। एक कैरेक्टर के लिए मैंने कहा था यार एक बार तो कर लूँ। उससे पहले भी मैंने दो कैरेक्टर्स प्ले किए थे जो जिसमें वो इंसान ने किया था, मगर मैंने हैम किया था। मैं कहा यार ये तो मैं हैम कर रहा हूँ, मुझे पता तो चले होता क्या है। बट कभी भी ऐसी चीज़ों की ना आदत डालने की ज़रूरत है और आदत डल भी नहीं सकती अगर आप मेंटली बहुत स्ट्रांग हो और आपको मालूम है आपको लंबी रेस चलनी है, आपको बीमारियों से दूर रहना है, तो मैं ऐसी चीज़ों को क्यों प्रमोट करूँगा और ऐसी चीज़ों में क्यों घुसूँगा जिस पे मुझे मालूम है मेरी हेल्थ को प्रॉब्लम होगा और मुझे मालूम है मेरी हेल्थ को प्रॉब्लम होगा तो मेरे घर वालों को प्रॉब्लम होगा। तो मैं अपने से पहले अपने घर वालों को भी तो सोचूं गलत चीज़ें करने से पहले।
So true.
तो आई थिंक आजकल के या कहीं के भी कभी के भी किसी भी जनरेशन के लोग ये ज़रूर सोचना चाहिए कि आप घुस तो जाते हैं चुल के अंदर कि नहीं यार करते हैं, ठीक है, एज है, ये है, वो है। भाई यही आप लंबा कैसे चलते हैं जब आप शुरू से ही एक अच्छी नींव डालते हैं।
Right, foundation strong होनी ज़रूरी है।
फाउंडेशन ही अच्छा नहीं है, आपने अपने बिगनिंग ईयर्स में ही सब गलत काम कर लिए, बाद में कहेगा मैं सुधर जाऊंगा यार, पैंतीस चालीस के बाद मैं सुधर जाऊंगा। कोई चेंज नहीं होता लाइफस्टाइल पर। आप ऐसे घुसते हैं उसके अंदर कि आप घुसे ही रहते हैं।
So do you think that as an actor successful होने में एक uh, थोड़ी सी बिजनेस की समझ होना या मार्केटिंग की समझ होना, वो चीज़ भी कोई रोल अदा करती है? Do you think?
करती है। अब जैसे I am getting into production myself, so I am working on a script जो मैं दो साल से काम कर रहा हूँ जिस पे।
So you are writing scripts as well?
See, it's been written by professional writers, but I am assisting them as well in that. तो दो साल से हम लोग एक सब्जेक्ट पे काम कर रहे हैं। It's a true story of a farmer. I will not be able to reveal everything, but it's a true story of a farmer जिसके मैंने लाइफ राइट्स लिए हैं।
Yeah, sure, sure.
बहुत ही इंस्पिरेशनल स्टोरी है और it's a dramedy, drama comedy, Punjab based है और एक सिख फार्मर की कहानी है।
Wow.
तो बहुत ही एक्सेलेंट कहानी है। और जब आप रियल स्टोरी को किसी का, किसी की असली आदमी की कहानी को दर्शाएं, उसमें ज़्यादा मेहनत लगती है क्योंकि आपको फैक्ट्स से एक तो ज़्यादा भटकना नहीं है। हाँ, आपको थोड़ी उन्नीस बीस चीज़ें थोड़ा कमर्शियल सिनेमा के हिसाब से बनानी पड़ती हैं। And in this one I just want to produce, I don't want to act in it.
Why why is it?
I just I am very clear, I want to keep two things separately for now, specially for now.
Okay, yeah.
In the beginning मैं एक चीज़ अच्छी तरह कर लूँ, मैं हर चीज़ में घुसने जाऊँगा एक भी चीज़ नहीं कर पाऊँगा।
Yeah, yeah, yeah. Right.
सो मैं बहुत क्लियर हूँ, इसलिए मैं दो साल सिवाय राइटिंग के कुछ नहीं कर रहा था। तो इसी के अंदर मैं ऐसा घुसा हुआ था, अब जाके फाइनली ड्राफ्ट हुआ है। Very competent director is on board. मैं अनाउंसमेंट जल्दी करूँगा इसलिए नाम किसी के नहीं ले रहा। तो वो काफ़ी चीज़ें ऑन बोर्ड है। It's a long process. अब वो मैं करते करते सीखा।
Right.
जब मैंने शुरू किया था मुझे कुछ नहीं आता था, बस पैशनेट था यार मुझे एक कहानी बतानी है, मुझे अपना प्रोडक्शन शुरू करना है, मुझे एक अच्छी कहानियाँ बतानी है लोगों को अपने तरीके की, जो मुझे पसंद हो, जो एंटरटेनिंग भी हो, जो और I believe in life stories, मुझे बहुत मज़ा आता है। मतलब रियल कहानियाँ जब आती हैं तो मुझे बहुत मज़ा आता है उनके साथ खेलने में, रादर देन डेफिनेटली कोई फिक्शन कहानी है बहुत अच्छी हो तो बात अलग है, बट अगर मुझे कोई रियल कहानी मिलती है तो मैं सुन के बहुत एक्साइटेड हो जाता हूँ, उस इंसान के साथ बैठ जाता हूँ और बता और कैसे हुआ। उसमें से अगर मुझे कुछ लगता है किसी चीज़ में बात है, फिर मैं घुसता हूँ।
तो अब मैं ऐसी कहानियों की खुद तलाश कर रहा हूँ कि भाई किसी तरह, ऐसा नहीं कि इंडिया में बहुत कहानी है, बट हमें ये भी सोचना होता है साथ में कमर्शियली चलेंगी कि नहीं चलेंगे, लोग थिएटर में देखने आएंगे कि नहीं आएंगे, या आप क्लियरली दिमाग में लेके चल रहे हो कि अच्छा ओटीटी की बनानी है तो बात अलग है।
Yes, that also financial part has to be done.
अगर आप theatrical, because I want to make this film as a theatrical, a big one, so I want to work with an A lister in this, I mean talks with few people, but मुझे ये बड़ी पर्दे की कहानी लगती है जो मेरी कहानी है। सो कर रहे हैं, ये तरफ भी भाग रहे हैं।
Lovely. So I think तो एज अ प्रोड्यूसर आपका जो जो बिजनेस वाला एस्पेक्ट है वो भी इवॉल्व होगा विद टाइम, बिकॉज
बिल्कुल होगा। सी अब सीखने को बहुत, मैं रोज़ कुछ ना कुछ सीखता हूँ, मैंने पहली बार कर रहा हूँ लाइफ में, but creatively I become very strong. आपको सेंसिबिलिटीज़ बहुत क्लियर हो जाती हैं, आपको स्क्रिप्ट सेंस बहुत क्लियर हो जाता है, आपका story telling, screen play telling बहुत स्ट्रॉन्ग हो जाता है, आपका डायलॉग टेलिंग बहुत स्ट्रॉन्ग हो जाता है, depending on the characters, to make characters, to build characters, it becomes. And जब आप ज़ीरो से खींचते हैं किसी चीज़ को ना, उसका जो मज़ा है वो अलग ही है। सी हम एज एन एक्टर तो सेट पे जाते हैं, आपको फिल्म होती है तो एक महीने पहले स्क्रिप्ट मिलती है, टीवी होता है तो कोई स्क्रिप्ट नहीं मिलती, सेट पे जाते स्क्रिप्ट मिलती है, तो आप उसी टाइम मिलती है, आप परफॉर्म करते हैं, घर आते हैं, मज़े करते हैं, जिम जाते हैं, घर वालों के साथ टाइम स्पेंड करते हैं।
यस,
ये ऐसा प्रोसेस निकला कि मैं अपने ही घर में कैद था राइटर्स के साथ। मतलब आप दिन के चौदह चौदह घंटे लिख रहे हैं, बना रहे हैं, तोड़ रहे हैं, बना रहे हैं, कोई छब्बीसवें ड्राफ्ट के बाद सत्ताईसवां ड्राफ्ट है जिसको मैं पहला ड्राफ्ट कहूँगा, वो रेडी हुआ है।
वाओ।
सो आप बनाते हैं, ड्राफ्ट लिखते हैं, फिर खुद ही तोड़ते हैं, नहीं ये नहीं वर्क कर रहा, ये नहीं वर्क कर रहा, फिर आपस में लड़ाइयाँ करते हैं, फिर कहते हैं नहीं यार वो कुछ बोलता है, हम कुछ बोलते हैं, फिर आपस में फिर से वो समा बैठता है, फिर लिखना शुरू करते हैं, फिर लगता है कहीं पहुँचे, फिर लगता है नहीं यार ये तो गलत ही चले चले गए, ये तो साला कमर्शियल लग ही नहीं रहा है, ये तो गड़बड़ है, इसको दूसरी तरफ लेके जाना।
सो कई बार जो ये क्रिएटिव कॉन्फ्लिक्ट्स आती हैं वर्क के अंदर, so how do you manage that creative conflict, because everybody wants to put their idea,
See, you have to work with same kind of people who are very passionate about it. Then only a good film or a great film can be made. See, otherwise proposals are being made. Proposal बनते हैं, एक बड़ा स्टूडियो आता है, एक बड़ा प्रोड्यूसर आता है, एक बड़ा डायरेक्टर आता है, एक बड़ा एक्टर आता है, उसने कहा मेरे पास डेट्स हैं, सब एक्टर पे डिपेंड करता है, theatrical acts, it's all the actors game, और वेरी फ्यू स्टूडियो और प्रोड्यूसर्स गेम, और very few directors game who are very big. Otherwise सबको भागना पड़ता है जब तक एक्टर की डेट नहीं आती। तो और कुछ बड़े लोग हैं जो अच्छी बात है जो वहाँ तक इतनी मेहनत से पहुँचे हैं, वो मार्केट कमांड करते हैं।
right?
तो आपको जब डेट मिल जाती है तो कई बार सिर्फ वो कहता है कि यार इसकी डेट है तो एक कहानी पड़ी हुई थी, उसको वन लाइनर सुनाता है, वो कहता है हाँ ओके। मगर हमें भागना पड़ता है, हमें क्योंकि प्रॉपर होमवर्क के साथ, क्योंकि नया नया है, आपको परफेक्ट होके जाना पड़ता है कि कहीं से भी कोई लूप होल ना निकले, और निकले तो आप उसको जल्दी से करेक्ट कर लें और आप तब प्रेजेंट करें किसी को। क्योंकि जब आप नए होते हैं और आप इस तरफ से नहीं होते हैं प्रोडक्शन साइड से, और तो लोग आपको इतना सीरियसली नहीं लेते, कहते हैं एक और एक्टर आ गया प्रोडक्ट प्रोड्यूसर बनने।
प्रोड्यूसर बनना है, यस।
तो आपको अपना काम बहुत पक्का करके जाना होता है, तभी आप मेरे जैसे इंसान को जो थोड़ा परफेक्शन में बिलीफ रखता है उसको टाइम लग जाता है। मुझे खुद को दो साल हो गए जी लिखते हुए। कई बार बोला कि यार छः महीने में प्रेजेंट कर देता है, मैंने कहा नहीं ये तो हो ही नहीं सकता प्रेजेंट, क्या करेंगे प्रेजेंट, वो दस सवाल पूछेंगे मेरे पास उनका आंसर ही नहीं होगा, मैं क्या करूँ, मेरे पास ही आंसर नहीं है तो सामने वाले को कन्विंस कैसे करूँ।
राइट।
और मैं कोई बड़ा स्टूडियो तो हूँ नहीं या बड़ा प्रोड्यूसर तो हूँ नहीं, मैं कहूँगा नहीं यार कर लेंगे, तू हाँ बोलते बस पहले।
एक और चीज़ मैं यहाँ पे पूछूंगा कि कई बार बहुत कॉम्पिटिटिवनेस इस इंडस्ट्री में है, very hyper competitiveness is there, so do you think sometime do you compare yourself with others, या कोई कॉम्पिटिटिवनेस देखते हैं आप अपने अंदर?
पहले होता था, पहले होता था, अब वो मेरे ख्याल एक चीज़ मिसिंग हो गई है, एक चीज़ मिस हो गई है, मैं कंपटीशन वाला फेज़ ही निकल गया लाइफ से।
फेज निकल गया। हाँ। ओके।
तो अब यही है कि जैसे मैं, मैं सोच ही एक तरफ से कि मुझे बस काम करना है, अच्छा काम करना है, अच्छी चीज़ें बनानी है और थोड़ी इज्जत वाली चीज़ें बनानी है कि जिससे थोड़ी रिस्पेक्ट मिल जाए। अब वो कितनी आगे बढ़ेंगी कितना नहीं बढ़ेगा वो मुझे नहीं पता, वो मेरे हाथ में नहीं, ऊपर वाले के हाथ में है। मैं मेहनत पूरी करूँगा, I will give my hundred percent to it, but how will it work, whether it's the right thing for the audience, that nobody can say. अगर किसी को पता लगे ऑडियंस को क्या चाहिए तो भाई वो भगवान है, किसी को नहीं पता ऑडियंस को क्या चाहिए।
<laughs>
तो कभी-कभी लगता है इतनी बेकार फिल्म है, इतनी सुपर हिट कर देते हैं, कभी-कभी लगता है तो ये तो डिसेंट था, इसको तो कोई देखने में नहीं जा रहा, ये क्या चक्कर है, क्या हो गया ऐसा। फिर क्या गणित है, फिर कभी एक्टर की मार्केट हिली होती है तो इसलिए ऊपर नीचे हो जाती हैं चीज़ें। कई बार एक्टर की मार्केट इतनी सॉलिड होती है कि इतनी बेकार चीज़ सुपर हिट हो जाती है, तो कुछ पता ही नहीं।
तो आपका क्या फिलोसफी है इसमें कि what is your professional philosophy that what works and what doesn't work?
See, that's what I am saying, you never know what works. Suddenly a film that I hate, मतलब hate, it's a super duper hit.
<laughs>
मैं कहा ये मैं पागल हूँ कि लोग पागल है या, या कौन पागल है इसमें, मैं, क्योंकि मेरे को समझ ही नहीं आ रहा ये क्या चल रहा है फिल्म में।
Right.
कोई स्क्रीन प्ले का सेंस नहीं, कोई कैरेक्टर का सेंस नहीं, कोई भी कुछ भी आ रहा है, कहीं से भी कुछ हो रहा है, दाढ़ी बढ़ रही है, बाल कट रहे हैं, एक सीन से दूसरे सीन में कैसे जाने किसी को नहीं समझ में आ रहा, बट लोग देखने जा रहे हैं, तो मतलब मैं ही पागल हूँ, <laughs> मुझे नहीं समझ में आ रहा।
हिट हो रही है।
तो अब so for me it's just that whatever I am doing I have control around that. I can't predict कि क्या चलेगा क्या नहीं, मैं नहीं कर सकता क्योंकि मुझे समझ ही नहीं आता। ऑनेस्टली किसी को भी नहीं समझ में आता, सब गैम्बल खेल रहे हैं।
What is the role of flexibility in this? Because see, um, her I think पाँच सात साल के अंदर एक जनरेशनल चेंज आता है, डिफरेंट काइंड ऑफ ट्रेंड आता है। So how do you keep yourself relevant? Because many times suppose we have fixed philosophies or fixed belief about what is right and wrong, and if the what audience wants is changing continuously, then how to do that?
सी कई बार मैं कोशिश करता हूँ मगर मैं इतना सक्सेसफुल नहीं हो पाता उसमें। मेरे जो थोड़े मोरल कंपस है वो थोड़ा बहुत ही अड़ियल सा है, तो उसको हिलाना बहुत मुश्किल हो जाता है। मैं कोशिश बहुत करता हूँ, मेरे आसपास वाले भी कोशिश करते हैं मुझे समझाने की, कई बार कर पाता हूँ, मगर वो बहुत ही कई बार बहुत ही कम वाला टाइम होता है जब मैं थोड़ा सा भी हिल पाता हूँ। अदरवाइज़ मैं सोचते रह जाता हूँ कि नहीं यार नहीं हुआ यार, मुझसे नहीं हो पाएगा ये, नहीं, नहीं छोड़ यार, ठीक है कोई बात नहीं, ये मिस होने दे यार, चलेगा यार, तो वो वाली चीज़ हो जाती है।
Okay.
सो वो it all depends on you as a person. See definitely you should change with time, that is there.
Right.
For me, I also believe in that, but I can't do anything and everything for that. Change होने के लिए मैं बस सब गलत तरीके से चल जाऊंगा, गलत काम करूंगा, वो मैं नहीं कर सकता। मैं फिर बिना चेंज हुए ठीक हूँ।
किन चीज़ों में आपने अपने आप को चेंज किया है पिछले अगर वन डेकेड को हम देखें तो आप बहुत अर्ली एज से इस इंडस्ट्री में हैं और काफ़ी समय से लोग आपको जानते हैं इन टर्म्स ऑफ माइंडसेट.
पहले बहुत ही फिक्स्ड नोशंस होते थे मुझे कि नहीं यार अब तो एक ही तरीका पढ़ने का, मुझे फिल्में ही करनी है, अब तो और कुछ ही नहीं है, लेफ्ट नहीं देखना, राइट नहीं देखना। Now it's changed in a way where I know that if it's making me grow as a person and as an actor, काम इज्जतदार वाला होना चाहिए। मीडियम डेफिनेटली एक मीडियम से दूसरा मीडियम कहीं ना कहीं कॉन्ट्रडिक्ट करता है। कई बार आप ज़्यादा टीवी कर लेते हैं तो फिल्में वाले कहते हैं यार ओवर एक्सपोज हो गया है। ओ टी टी भी कभी कई कई बार जो बड़े चैनल्स हैं, प्लेटफॉर्म्स हैं, वो कहते हैं नहीं यार इसको तो बहुत देख लिया, इसको हमें कोई एक फ्रेश चेहरा ले आओ या कोई थिएटर का चेहरा ले आओ या कुछ। कई बार ये चीज़ें आती हैं तो आप कई बार एक डिसीजन लेते हैं खुद के लिए, नहीं यार अभी के लिए ये this is not the right time to do this particular thing. If I want to go in one particular direction then I have to make that sacrifice कि यार ये सैक्रिफाइस करके मैं कुछ टाइम तक इससे पीछे रहता हूँ एक चीज़ से, अगर मुझे उस डायरेक्शन में जाना है। So that's why I completely immersed myself in writing. मैंने कहा अभी मुझे मालूम है मुझे प्रोडक्शन में जाना है, मेरी, मेरे आगे पीछे कोई नहीं है, मुझे अपने लिए ही करना पड़ेगा। और अपने लिए ही इंसान अपने लिए ही कुछ कर सकता है। अगर आप किसी के भरोसे चलते रहेंगे ना तो आपकी विम और फैंसीज उसके ऊपर होंगी, उसका क्या मूड चल रहा है, वो आपको कहाँ खड़ा कर रहा है। मेरे को ऐसी ज़िंदगी ना कभी समझ में आई है ना कभी आएगी। जितना भी पहुँचा हूँ इतना ही पहुँचा हूँ भले, मगर अपनी हिसाब से पहुँचा हूँ, इज्जत से पहुँचा हूँ और अपनी वजह से पहुँचा हूँ, किसी के आगे पीछे होने की वजह से नहीं पहुँचा हूँ। किसी ने पहुँचाया नहीं, किसी ने उंगली नहीं पकड़ी, किसी ने हाथ नहीं पकड़ा। गलतियाँ बहुत की हैं, बट गलतियाँ काम को लेके कि प्रोजेक्ट्स कौन से उठाने हैं नहीं उठाने हैं, वो गलतियाँ हुई हैं, बट वो मैं सब ओन करता हूँ क्योंकि वो मेरी ही गलतियाँ हैं।
राइट.
बट अच्छे डिसीजंस भी बहुत लिए हैं, वो भी मेरे ही अच्छे डिसीजंस हैं।
लवली.
सो जहाँ पे भी आप पहुँचते हैं, अगर आप ये ओन अप करना शुरू कर दें कि यार stop blaming everyone else around you, कि यार इसकी वजह से हुआ, मेरे घर वालों ने बोला था, मेरे दोस्तों ने बोला था, इस बंदे ने बोला था, उसने मुझे धोखा दे दिया। भाई एंड में आपका भी एक दिमाग है, कई बार आप थोड़ी वीक पड़ जाते हैं उस मोमेंट में जब कोई एक स्ट्रॉन्गर पर्सनालिटी आपके सामने आ जाती है और कहता है नहीं यार आपको यही करना पड़ेगा, और आप फिर कभी कभी हाँ बोल देते हैं उसमें, मगर फिर आप उसको एक्सेप्ट कर लो ना, ये आपकी वीकनेस की वजह से आपने हाँ बोला, ये नहीं बोलो कि उसने मुझे फंसाया। आपका दिमाग है, आप अपनी तरफ से फंसो, मतलब अपनी तरफ से चलो, उसके बाद क्या लिखा है क्या नहीं लिखा वो आप पे डिपेंड करता है।
ये जो अब इमरजेंस ऑफ ओटीटी है, so how open you are to OTT and how it is changing the perception of television in India?
सी, पहले हम टीवी बना रहे थे, हमारे टाइम में जब हम कर रहे थे तो ए और बी सेंटर्स देखते थे टीवी। जब मैं बहुत, अ, सरस्वती चंद्र और इन सब पे, तो ए सेंटर्स भी देखते थे, सिटीज़, मेट्रो सिटीज़ और बी सेंटर्स भी देखते थे छोटे शहर।
Okay.
फिर कुछ सालों के बाद आया बी सी सेंटर्स, मतलब बड़े शहरों ने ओटीटी में धीरे धीरे शिफ्ट करना शुरू किया, टीवी देखना कम किया, रियलिटी शोज़ पे ज़्यादा चले गए।
ओके,
फिर अब आ गया सी डी ई सेंटर्स, अब वो ए बी सेंटर्स भी ओटीटी चला गया।
राइट,
तो अब वो एकदम छोटे से छोटे शहर में, हम ऐसा नहीं मैं कह रहा हूँ कि ब-, बड़े शहर में टीवी नहीं देखते, देखते होंगे, मैं कह रहा हूँ उसकी वॉल्यूम कम होती जा रही है।
बहुत कम होती जा रही है।
तो अब किसी से पूछो, जैसे मैं अपनी मॉम का बोलता हूँ, पहले मेरी माँ टीवी खोल के बैठती थी, हर सीरियल लगाती थी, सबको गालियाँ देती है, अब बकवास वही चल रहा है, इसकी भी वही कहानी, उसकी भी वही कहानी। मैं कहा, क्यों देखते हो, कुछ है ही नहीं और कुछ है ही नहीं और। अब मेरी माता जी को टीवी पे पता ही नहीं कि क्या है, ए बी सी डी नहीं पता। और ये मैं इसलिए नहीं कह रहा क्योंकि जब मैं टीवी करता था तब तो वो देखती थी, उससे पहले की भी बात कर रहा हूँ, जब मैं टीवी नहीं कर रहा था तब भी वो टीवी देखती थी रेगुलर, तब भी वो पूछता था, गालियाँ देती है, अरे बकवास यही देती, ये दिखाई जा रहा है, यही चलता रहता है, इसमें भी वही दिखा रहे हैं, उसमें भी वही दिखा रहे हैं, इसमें भी वही दिखा रहे हैं, क्या अलग है। मैं कहा भाई अब तो क्यों देखते हो, बंद कर दो टीवी। कहते कुछ आता ही नहीं है, लगे रहने दे, कोई बात नहीं, चल तो रहा है, कुछ कान में लग रहा है, तो वो करती थी।
राइट,
अब पूछो कि क्या है, नहीं, कहते क्या देख रहे हो, मैं वो नेटफ्लिक्स पे ये चीज़ आ रही है। मैं कहा, अच्छा जी।
अरे वाह।
तो अब ऐसा आपको, इसलिए आपको पता लगता है ऑडियो परसेप्शन चेंज हो रहा है।
<laughs>
आप अपने आसपास वालों से ही, और ख़ासकर जब बड़े लोग देखने शुरू कर देते हैं ना, तो आपको पता लगता है ये ऑडियंस यहाँ से यहाँ पहुँच गई है। तो इसलिए आप कभी भी कंटेंट पैटर्न देखेंगे, आपको उससे ही पता चल जाएगा कि कैसा मसाला चल रहा है, क्या स्टोरी लाइन चल रही है, आपको पता चल जाएगा किसको केटर कर रहे हैं लोग।
कई बार बीइंग एन एक्टर बहुत हेक्टिक लाइफ आप लोगों की रहती है, तो ऐसे में आ, आपको ज़्यादातर मैं इंस्टाग्राम पे देखता हूँ तो बहुत फैमिली फ़ोटोग्राफ्स और सब बहुत दिखते हैं। सो वो जो वर्क लाइफ बैलेंस क्रिएट करना है, आपकी क्या फिलोसफीज़ हैं जिससे इतना बढ़िया बैलेंस आप क्रिएट करते हो?
ऑनेस्टली हमारे यहाँ पे हमारी फील्ड का एक्टर का खासकर मैं बताता हूँ, एक्टर की ज़िंदगी बिजी होती है, बहुत बिजी होती है। अगर वो फ्री होता तो वो एकदम फ्री होता है। तो ये काम होता है तो बहुत होता है, नहीं होता तो फिर आप चिल्ड आउट हो। So it's, it's never that कि बहुत हेक्टिक है। हाँ, when you are doing television it becomes very hectic. तो आप चौदह चौदह पंद्रह पंद्रह घंटे काम करते हैं, ट्रैवल करते हैं, फिर वापस आते हैं, और वो रोज़ का काम है। मुझे याद है मैंने एक साथ 99 days at a stretch shoot किया हुआ है, चौदह चौदह सोलह सोलह घंटे विदाउट अ ब्रेक, मतलब जाया आया आया जाए, तो कई बार तो सेट पीस होते थे हम लोग।
वो
तो वो ज़िंदगी भी देखी है। अब Because I am a new father ना, पाँच महीने के होने वाले बच्चे, तो आपका थोड़ा you taken your time.
Twins you had ना?
या ट्विंस या सो लड़का लड़की हैं, राध्या एंड रादित्य।
वाह, अरे वाह,
सो तो आप इतनी खुशी मिलती है उनके साथ, सोते आपके साथ है, उठते आपके साथ है, खेलते आप उनके साथ।
ओके,
तो सो जब आपको उल्टा आप मीटिंग पे जाना होता है, कहता है जाना ज़रूरी है, कल एक साथ ही सब निपटा लेते हैं ना। तो आज का भी जो दिन है तो भी मैंने एक साथ रखा, मैंने कहा रोज़ रोज़ ट्रैवल करके फिर बच्चों को अकेले नहीं, एक साथ ही करते हैं, तब तक घर पे टाइम उनके साथ स्पेंड करेंगे।
Right.
So it's a different life all together, मतलब ब्लेसिंग है और कुछ नहीं।
कोई रिश्ते अपने ठीक रखना चाहता है तो according to you what guidance you will give?
Expectation छोड़ दो, एक्सपेक्टेशन छोड़ दो अगर रिश्ते ठीक रखना चाहते हो।
अच्छा।
मैं कई बार खुद भी फंस जाता हूँ इसमें, क्योंकि आपके बहुत क्लोज लोग होते हैं, आप अपने क्लोज लोगों से एक्सपेक्ट करते हैं कुछ बहुत।
<laughs> राइट।
मेरे तो बहुत ही कम दोस्त हैं, बट जिनको मैं दोस्त कह सकता हूँ, जानते हैं आप सबको हैं, मगर अक्वेंटेंस बोलेंगे उनको। तो आप जब उनसे एक्सपेक्ट करते हो और वो खरे नहीं उतरते तो आपको चुभन होती है कि यार ये तो, मगर आप फिर आप अपने दिमाग में बैठा लेते हो यार नहीं मेरे को एक्सपेक्ट ही नहीं करता, ठीक है जब जो आ रहा है आ रहा है, जब जो जा रहा है, तो आपका दिमाग थोड़ा ईजी हो जाता है। मैं भी ये सीख रहा हूँ, मैं भी ये अपनी अभी तक मैंने पूरी तरह अप्लाई नहीं किया अपनी लाइफ में। अगर ये कोई अप्लाई कर पाए तो रिश्ते आपके हमेशा सही रहेंगे, मगर देखो दो धारी तलवार है, फिर वो थोड़ा हल्का सुपरफिशियल भी हो जाते हैं कि आप एक्सपेक्टेशन एकदम हटा देते हैं तो फिर फिर तो आप जब आएंगे जब चाहेंगे। अब कभी होता है ना कि आपको लगता है कि आपका टाइम ठीक नहीं चल रहा, तो आप सामने वाले को एक्सपेक्ट करते हैं कि यार इसको तो पता है यार मेरे साथ ये चल रहा है, तो ये पूछ क्यों नहीं रहा मुझे, बैठ क्यों नहीं रहा मेरे साथ, बात क्यों नहीं कर रहा मुझसे, क्या हो गया, कहाँ गायब हो गया। तो अंदर वो एक शिकन आ जाती है, वो एक अंदर से वो चीज़ रह जाती है कि, और मैं ऐसा इंसान हूँ एक दो बारी रख लेता हूँ, तीसरी बार सब भड़ास निकाल देता हूँ। सामने मेरा दोस्त हो या कोई भी हो, मैं फिर उसकी जान के पीछे पड़ जाता हूँ कि भाई तूने क्यों किया बता। तो फिर वो अपना जस्टिफिकेशन देता है, उस टाइम वो ठीक लगती है जस्टिफिकेशन, मगर वो फिर से होता है तब समझ में आता है कि अब थोड़ा ईजी हो जाओ लाइफ में, अपनी ज़िंदगी जियो, जिससे जितना मिलेगा प्यार इज्जत मिलेगी, आराम से उस पर जियो। ज़्यादा एक्सपेक्टेशन रखोगे, ज़्यादा सोचोगे कि यार ये ये कर सकता था, ये क्यों नहीं किया उसने, ये कर, क्योंकि आपका दिमाग है, आप ज़्यादा सोच रहे हो उस चीज़ के बारे में। सामने वाले को क्या पता, वो है, कई बार लोगों को पता होना चाहिए क्योंकि वो क्लोज वाले हैं, मगर कई बार नहीं भी पता होता तो कि आप क्या सोच रहे हो, तो आप वो छोड़ दो या बहुत ही ओपन रहो।
यस,
अगर आपको रिश्ते बना के रखने हैं या एक्सपेक्टेशन छोड़ो, या इतने रियल रहो कि कुछ भी गलत जाए उसी टाइम बोलो कि बॉस क्या कर रहा है, क्यों, क्या मतलब हुआ इसका, तेरे को आना था ना, क्यों नहीं, क्यों नहीं किया, तेरे को मेरे को पता था मेरे साथ ये चल रहा है, क्यों नहीं तूने मुझे फ़ोन किया, या तू क्यों नहीं आया। तो ये दो तरीके,
that communication should be more clear.
इधर you communicate hundred percent, जो दिल में है वो ज़बान पे है। वो मगर मेरे ख्याल वो
ला पाना मुश्किल है।
वो सी चक्कर क्या हो जाता ना, क्योंकि सबकी अपनी लाइफ और फैमिली से, तो वो अपनी आप वाइफ के साथ, बहन के साथ, मदर के साथ कर सकते हो, दोस्तों के साथ भी कर सकते हो, मगर फिर वो होता है कि कभी-कभी आपकी हल्का सा एक सेल्फ रिस्पेक्ट या ईगो बोलो आ जाती है, एक दो बार सब बोल तो दिया उसको, तीसरी बार भी वही कर रहा तो मतलब क्या है, नहीं समझ में आ रहा मतलब उसको। फिर आप कहते हो जैसा एक्सपेक्टेशन रखते नहीं है भाई, जैसे चल रहा चलने दो। कई बार ये भी चीज़ होती है, कई बार ये भी होता है कि यार दिल खोल के उसी टाइम बोल दो, वो एक बार बोल देते हो आप दूसरी बार बोल देते हो, फिर वो तीसरी बार भी वो इंसान अगर वही कर रहा है तो फिर आप कहते हो नहीं यार, या उसको समझ समझा नहीं पा रहा मैं, या वो समझना ही नहीं चाहता, तो फिर एक्सपेक्टेशन ही क्यों रखनी है। तो इन दो कामों में से अगर कुछ भी कर पाओ तो आपके रिश्ते थोड़े इंटैक्ट रहते हैं।
I think very practical approach this is. So आपने कहा आप रिलीजियस भी हैं और स्पिरिचुअलिटी का क्या रोल देखते हैं आप अपनी लाइफ के अंदर? क्या आप आध्यात्मिक हो और क्या कुछ प्रैक्टिसेस हैं जो आप करते हो?
जी, मैं रिलीजियस ज़्यादा हूँ, मतलब मैं मंदिर ज़्यादा जानता जाता हूँ।
ओके।
मैं अभी तक किसी गुरु को फॉलो नहीं कर रहा या स्पिरिचुअलिटी उस तरीके से फॉलो नहीं कर रहा, मगर मैं सब भगवानों में मानता हूँ। मैं एक्चुअली हर चीज़ में मानता हूँ। मैं चर्च के सामने जाऊँगा तो मैं ये करूँगा, मस्जिद के सामने जाऊँगा मैं सर झुकाऊँगा, मैं मंदिर के सामने तो जब मंदिर तो मैं जाता ही हूँ, गुरुद्वारे में जाता ही हूँ।
जी।
तो मेरे लिए ऐसा कोई कहीं भेद भेदभाव नहीं है कि यही होना चाहिए या यही सही है। डेफिनेटली एक पावर है और वो सबके लिए अलग फॉर्म्स में है।
राइट।
और मैं हनुमान जी को बहुत मानता हूँ, मैं शिव जी को बहुत मानता हूँ, मैं गणपति जी को बहुत मानता हूँ, मैं वैष्णो देवी, देवी माता को बहुत मानता हूँ। तो मैं मेरा ऐसा कुछ वो दिमाग में रहता नहीं। मैं मगर जब भी कई बार मैं हनुमान जी का चिलिया कर रहा होता हूँ, काले हनुमान मंदिर का यहाँ पे यहाँ पे कांदिवली में बहुत फेमस है।
जी।
कई बार मैं शिव जी का एक वो चिलिया कर रहा होता हूँ, पानी दूध चढ़ाने का और अपनी वो प्रथा फॉलो करने का। तो जो मन को ठीक लगता है, जो शांति देता है आपको, वो करना चाहिए मेरे हिसाब से।
लवली।
तो ये चीज़ें मुझे शांति देती हैं, अच्छा लगता है मंदिर जाके, तो मैं जाता हूँ।
तो कभी अगर बर्नआउट या एग्जॉशन महसूस होता है या डिप जोन में होते हो तो व्हाट डू यू फॉलो?
मैं हनुमान चालीसा पढ़ता हूँ।
अच्छा जी।
मैं हनुमान चालीसा पढ़ता हूँ। मैं अपने मंदिर, जो घर पे मंदिर है, दिया जलाते हैं, या आप मंदिर चले जाते हैं खुद ही, थोड़ी शांति मिलती है वहाँ पे जाके हनुमान चालीसा पढ़ते हैं।
ओके।
और मतलब जो अपने दिल का भारीपन है वो भगवान को बोलते हैं, माता जी को बोलते हैं वहाँ पे बैठे हुए कि वो तो आपके अंदर की बात है ना।
अच्छा।
तो आप वहाँ पे अपना जितना भी चीज़ें हैं वो एक बहुत शांति मिलती है, क्योंकि आप जाके जो आपको मांगना है वो मांग सकते हो दिल खोल के। फिर आप बात भी, अब जैसे मैं तो बात करता हूँ, ये क्यों हो रहा है, ये क्यों हो रहा है ऐसा मेरे साथ, बताओ मुझे आप अंदर से क्या है, ठीक कर दो ना, कितना टाइम और लगेगा। मैं तो ऐसे बात करता हूँ जैसे मैं दोस्त से बात कर रहा हूँ।
वाह।
तो it's a different relationship with God.
बट uh, वो भी कहते हो कि आ गया फिर से रोते हुए गधा। तो, तो मगर वही है वहाँ पे आप दिल खोल के अपनी सारी चीज़ें बोल सकते हो। कई बार कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो आपको दिल के अंदर रहनी होती हैं मगर वो अपने आप ऑटोमेटिकली वहाँ जाते हैं तो वो दिल से जो भी एक कोने में भी होता है वो भी निकल आता। तो वो पीस मिलती है। तो हर लोग हर चीज़ अलग फॉलो करते हैं। किसी को स्पिरिचुअलिटी से मिलती है किसी को किसी गुरुजी के पास जाके मिलती है किसी को भगवान के पास जाके मिलती है। सबके अपने रिलीजन फॉलो करते हैं और कोई भी गलत नहीं है सब सही है। सबके अपने फेथ हैं जो जिसमें फॉलो करता है बिलीव करता है उसको रिस्पेक्ट करना चाहिए।
So now before we move to the rapid fire, any three lessons that you want to give to our audience from your life?
ईमानदार रहो और घर वालों से बहुत प्यार करो और अपने काम से भी उतना ही प्यार करो।
बहुत ही मज़ा आया, बड़े डीप दिल खोल के आपने आंसर्स दिए। Now we'll move to the rapid fire.
और
So now we are moving on to the rapid fire. एक सेंटेंस में बताएं, आपकी एक्टिंग जर्नी ने आपकी पर्सनल ग्रोथ को कैसे इन्फ्लुएंस किया?
मैं कैरेक्टर्स अच्छे प्ले कर लेता हूँ अब।
अगर आप एक्टर नहीं होते तो अभी क्या कर रहे होते?
स्टॉक ब्रोकर होता।
ऐसा कोई रोल जो आपने नहीं किया पर आप विश करते हैं कि आपके, आपको मिलता?
गॉड फादर अल पचीनोज रोल।
ज़िंदगी का वो कौन सा लेसन है जो आप दूसरों को देना चाहते हैं?
आदतें और हार्ड वर्क हमेशा अच्छा रखो।
कोई सिग्निफिकेंट पर्सनल चेंज का moment?
See when I was doing television earlier I wasn't too happy कि मुझे दिमाग में फिल्में थी। तो आप तब एक्सेप्ट करते हैं, आप जब एक्सेप्ट करना शुरू करते हैं ना कि जहाँ पे आप बैठे हैं उससे खुशी मिल रही है और उससे आ, उसकी इज्जत उतनी ही करनी चाहिए, तब आपकी ग्रोथ होना शुरू होती है। So whatever you are doing you really have to respect that and follow it, then only that thing will happen to you.
आपकी मेंटल वेलबींग के लिए रोज़ कौन सी प्रैक्टिस सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूट करती है?
Honestly बताऊँ तो जिमिंग।
आपकी प्रोफेशनल जर्नी में आप किस एथिकल प्रिंसिपल को सबसे इम्पोर्टेंट मानते हैं?
मैं लॉन्ग रूट्स में बिलीव करता हूँ, शॉर्टकट्स में नहीं।
सेल्फ डाउट या एडवर्सिटी में आपका सोर्स ऑफ स्ट्रेंथ क्या होता है?
Again family is that, so वो एक बहुत बड़ा स्ट्रेंथ है। So whenever there is a self doubt I speak to my family.
एक दिन के लिए किसी दूसरे एक्टर के साथ ज़िंदगी स्वैप करने का मौका मिले तो कौन होगा?
Salman Khan. <laughs>
Film industry में आप क्या बदलाव देखना चाहते हैं?
और अच्छी स्क्रिप्ट्स देखना चाहता हूँ।
आपके लिए दोस्ती का क्या महत्व है?
गिव इट ऑल।
रिश्ते निभाने के लिए आप किस फिलोसफी को फॉलो करते हैं?
सच्चाई के।
डॉक्यूमेंट्रीज या एक्शन मूवीज़, आपको प्रेफरेंस क्या है?
एक्शन मूवीज।
आखिरी बार कौन सी डॉक्यूमेंट्री ने आप पर गहरा असर छोड़ा था?
अभी बीच में I don't remember the name, Netflix पे एक देखी थी। It was about fake medicine and steroid use, जो अब्यूज़ होता है, जो बहुत लोग करते हैं, विच इज़ कम्प्लीटली रॉन्ग, और लोग पेन किलर से एडिक्ट हो जाते हैं।
ओके, यस।
सो वो उसने काफ़ी प्रभाव छोड़ा था।
ग्लोबली आपको कौन सबसे ज़्यादा इंस्पायर करता है?
यूक्रेन्स प्रेसिडेंट।
इस वक्त आप किस पर्सनल गोल या एस्पिरेशन पे काम कर रहे हैं?
अपनी फिल्म में काम कर रहा हूँ। आई थिंक जल्द जो मैं प्रोड्यूस में करने वाला हूँ।
प्रोड्यूस आप करने वाले हैं। लवली, सबको इंतज़ार रहेगा। अपने करियर की शुरुआत में अपने यंगर सेल्फ को अगर आज कुछ एडवाइस देना चाहें तो क्या एडवाइस देंगे?
बहुत ज़्यादा रिलक्टेंट था मैं और बहुत ज़्यादा फिक्सेटेड था कि ऐसे ही होती हैं चीज़ें। मगर मैं एडवाइस अगर तब दे सकूं तो उनको तब अपने यंगर सेल्फ को बोलूँ कि भाई थोड़ा तू चिल्ड आउट होता तो ज़्यादा मज़े लेता।
Any last lesson that you want to give to our audience?
Be nice to people. At the same time success के पीछे इतना नहीं भागना है कि जीना ही छोड़ दें। कई बार जैसे मैंने इंटरव्यू में भी पहले कहा कि अच्छा और बुरा टाइम साथ में आता है, कई साथ में आता है मतलब कि अच्छा टाइम आता है तो वो हमेशा नहीं रहेगा और बुरा टाइम आता है तो वो भी हमेशा नहीं रहेगा। तो कोशिश करना है कि या कोशिश करनी है कि आपको अच्छे और बुरे टाइम को एकदम ही फिक्सेटेड होकर पकड़ नहीं लेना है। अच्छा टाइम जाता भी है और वापस भी आता है, तो हमें बस उसी के बारे में सोचना और पॉजिटिवली सोचना।
लवली. और योर फाइनल थॉट ऑन ये जो इनर वेलनेस का हमने इनिशिएटिव लिया, what is your view on that, how important is this subject?
See, it is very important in a way कि अगर हमने जो आज बातचीत की है उससे आप लोगों को थोड़ा सा भी किसी को भी एक, एक इंसान को भी फ़र्क मिलता है या कुछ हेल्प मिलती है, so I will be the happiest. So ये चीज़ें और बढ़नी चाहिए क्योंकि सबकी जर्नीज सब सी हम क्या होता है जब हम, अ, एकदम ही ही फाफा कर रहे होते हैं बैठ के, मजाक मस्तियाँ चल रही होती हैं, तो आप कई बार चीज़ें घुमा जाते हैं। बट कई बार जब आप घुसते हैं ऐसी चीज़ों में तो आपको जो चीज़ें नहीं भी बोलनी होती वो भी बाहर आ जाती हैं, जो आपकी वल्नरेबिलिटी भी संभालता है और साथ में कई बार आपकी अंदर की सच्चाई भी ले आता है।